नमस्कार, मैं हूँ आलोक जोशी और आप देख रहे हैं BIZ ADDA। फिर वो भूली कहानी याद आई। देश भर में आज फिर हंगामा मच गया है और लोग कह रहे हैं फिर हो गई नोटबंदी, नोटबंदी हो गई। नोटबंदी दरअसल हुई नहीं है, लेकिन नोटबंदी की याद आ गई है, एक नए तरीके की नोटबंदी हो गई है। Reserve Bank Of India ने एक सर्कुलर जारी किया है जिसके हिसाब से 2000 रुपए का गुलाबी नोट अब सर्कुलेशन से वापस लिया जा रहा है। यानी 2000 रुपए के नए नोट अब नहीं छपेंगे। जो नोट आपके पास हैं आप जाकर उनको बैंक में बदलवा सकते हैं, लेकिन साथ में एक केवियट है, एक इसके साथ एक सूचना और है जिस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। वो ये है कि ये 2000 का नोट legal tender बना रहेगा। आपको याद होना चाहिए जब 2016 में 8 नवंबर को नोटबंदी का ऐलान हुआ था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रात 8 बजे दूरदर्शन पर आए थे और उन्होंने मेरे प्यारे देशवासियों को संदेश दिया था कि अब 500 और 1000 रुपए के नोट नहीं चलेंगे। तो साथ में कहा गया था कि अब ये 500 और 1000 रुपए के नोट legal tender नहीं रहेंगे, यानी इनकी वैधानिकता नहीं रहेगी। और आज भी वो कायदा लागू है। आप अगर आपके पास इन दोनों जो पुरानी सीरीज के 500 और 1000 के नोट थे उनमें से 10 से ज़्यादा नोट पाए जाते हैं तो आपके खिलाफ वैधानिक कार्रवाई हो सकती है, कानूनी कार्रवाई हो सकती है। बहुत सारे लोग बुजुर्गवार जिनके घरों में नोट छिपे हुए थे या कोई विदेश में थे, उनके नोट यहाँ थे, वो अभी तक जूझ रहे हैं इस बात से कि उन पुराने नोटों का हिसाब कैसे हो। लेकिन ये किस्सा 2000 के नोटों के बारे में नहीं होगा। यहाँ कहा क्या गया है कि जब 2000 रुपए का नोट नवंबर 2016 में इशू किया गया था, सेक्शन 24(1 ऑफ RBI एक्ट 1934 के तहत, तो कहा गया कि ये करेंसी रिक्वायरमेंट की ज़रूरतें इकोनॉमी की पूरी करने के लिए रखा गया था, क्योंकि 2000 और 500 के नोट सर्कुलेशन से हटा लिए गए थे और इसलिए बहुत से नोटों की ज़रूरत थी और इसीलिए 2000 रुपए के नोट जारी किए गए थे उस वक्त। और इसके बाद Reserve Bank का ये सर्कुलर कह रहा है कि जब बाकी डिनोमिनेशंस के नोट यानी 100 रुपए के, 500 रुपए के, 50 रुपए के, ये नोट जब पर्याप्त मात्रा में सर्कुलेशन में आ गए तो उसके बाद 2000 के नोटों की ज़रूरत रह नहीं गई, यानी कि जो उनका उद्देश्य था वो पूरा हो गया। और इसीलिए 2018-19 से 2000 के नए नोट छापना बंद कर दिया गया है। ये बात बार-बार चर्चाओं में आती थी, लेकिन Reserve Bank Of India ने इस बात को अब ऑफिशियली लिखा है कि 2018 और 19 के बाद से ये नोट नहीं छापे जा रहे थे। और अभी नवासी परसेंट नोट जो 2000 रुपए के नोट बाजार में सर्कुलेशन में हैं, उनमें से नवासी परसेंट नोट, नब्बे परसेंट के लगभग नोट मार्च 2017 के पहले छापे गए थे। यानी समझ लीजिए नोटबंदी के बाद अगले 4 महीनों में वो नोट छाप दिए गए थे। और नोटों की जिंदगी, नोटों का लाइफ स्पैन लगभग 4-5 साल होता है। 4 से 5 साल कोई नोट सर्कुलेशन में रहता है और उसके बाद वो इस लायक नहीं रह जाता है कि चले। तो इनका कहना है कि ये जो पूरे नोट सर्कुलेशन में हैं इनकी वैल्यू मार्च 31 2018 को पीक पर थी छः लाख तिहत्तर हज़ार करोड़ के नोट थे, जो कि कुल नोटों के देश भर में जो कुल करेंसी होती है उसका सैंतीस पॉइंट तीन परसेंट था। यहाँ से गिर कर ये तीन लाख बासठ हजार करोड़ आ चुका है, जो कि कुल करेंसी का दस पॉइंट आठ परसेंट है। ये इकतीस मार्च का आंकड़ा है इसी साल का, और इसी वजह से पाया ही गया है। साथ में Reserve Bank कह रहा है, ये भी देखा जा रहा है कि ये 2000 के नोट अब आम तौर पर ट्रांजैक्शन में इस्तेमाल नहीं होते हैं। आपने भी देखा होगा, मैं तो महसूस कर रहा हूँ कि मुझे कई बार महीनों हो जाते हैं 2000 का एक नोट देखे हुए। तो आज की तारीख में भी मेरे पास इस वक्त एक भी नोट 2000 रुपये का नहीं है, ना आसपास दिखता है। बैंक एटीएम से भी निकालने जाओ, पहले निकल आते थे दो चार, आजकल वो भी नहीं निकल रहे हैं, कहीं निकलते भी होंगे। और दूसरी जो डिनोमिनेशंस हैं उनके नोट पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हैं जितनी करेंसी रिक्वायरमेंट है बाजार में। इसी वजह से Reserve Bank की क्लीन नोट पॉलिसी, यानी कि नोट जो बाजार में रहे वो साफ सुथरे रहें, सले सड़े गले पुराने गंदे नोट न रहें, इसलिए उन्होंने अब 2000 रुपए के नोट को पूरी तरह सर्कुलेशन से हटाने का फैसला किया है। इसके बावजूद अगर आपके पास कोई 2000 का नोट पड़ा रहेगा, आप जाएंगे बैंक में जमा करेंगे, चलाएंगे, तो आप पर कोई मुकदमा नहीं चलेगा, यानी कि ये कोई अपराध नहीं रह जाएगा। और साथ में Reserve Bank ने यह भी बताया कि हमने ऐसा ही एक विड्रॉल 2013-14 में भी किया था। पुराने समय की एक का एक जिक्र वो कर रहे हैं, एक पुरानी सीरीज के नोट हटाए गए थे, अगर आप याद करेंगे या पुराने रिकॉर्ड तलाशेंगे तो आपको मिलेगा। लेकिन एक रास्ता खोला गया है कि 2000 रुपये का नोट अगर आपके पास है तो आप जाकर उन्हें बैंकों में या तो जमा करवा सकते हैं या उन्हें बदल सकते हैं, बिल्कुल जैसे ही किया जाता था, कोई उसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन कोई कारोबार में संकट ना हो, परेशानी ना हो, इसलिए 23 मई से शुरू हो रहा है और 30 सितंबर तक ये नोटों को जमा करने का, बदलने का सिलसिला एक बार में बीस हजार रुपए, यानी एक बार में 10 नोट आप जमा कर पाएंगे। ये जमा करने पे तो कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन एक्सचेंज करने का, एक्सचेंज करने की लिमिट है कि आप 10 नोट एक्सचेंज कर पाएंगे। वजह यह है कि आप बहुत सारे नोट लेके पहुंच गए और आपने बैंक में कहा सब बदल दो, और उनके पास दूसरे डिनोमिनेशन के नोट ना हो तो आपके पीछे लाइन में जो लोग लगे हैं उनको परेशानी होगी। तो ये Reserve Bank की तरफ से अब यह क्लियर संकेत है कि 2000 का नोट जा रहा है। 2000 का नोट जब आया था तब से पहले दिन से ये आशंका जाहिर की जा रही थी कि यह नोट किसी न किसी दिन जाएगा। तमाम लोग सवाल उठाते थे सरकार पर कि अगर हजार रुपए के नोट में ब्लैक मनी रखी जाती है तो 2000 के नोट में ब्लैक मनी और आसानी से रखी जा सकती है, इसलिए भी इस नोट को हटाया जाना चाहिए। और अब इस बात के पूरे आसार दिखते हैं कि जल्दी ही किसी दिन, अब कौन सी तारीख और कौन सा मुहूर्त निकलेगा ये तो Reserve Bank और भारत सरकार बताएंगे, आपको हजार रुपए के नोटों की नई सीरीज देखने को मिल सकती है जो हजार रुपए का नोट पहले चलता था, क्योंकि पांच सौ रुपए का नोट मैक्सिमम करेंसी का जो अगर डिनोमिनेशन रहेगा तो वो बहुत सुविधाजनक नहीं होगा। इसलिए हालाँकि बहुत कुछ कैशलेस हो चुका है देश में, इसके बावजूद ऐसा लगता है कि जल्दी ही आपको हज़ार रुपए के नोट का एक नया अवतार भी देखने को मिल सकता है। फिलहाल हंगामा मचा हुआ है, नोटबंदी नोटबंदी नोटबंदी, लेकिन दिमाग साफ रखना चाहिए। ये वैसी नोटबंदी नहीं है जिस नोटबंदी का सामना पूरे देश ने एक महामारी के तौर पे किया था। नोटबंदी एक तरह का नोट हटाया जा रहा है सर्कुलेशन से, और इस तरह के किस्से पहले बहुत सारे हुए हैं, उनको लेके बहुत ज़्यादा लोड लेने की आवश्यकता नहीं है। बिज अड्डा में आज इतना ही, अब इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, नमस्कार।